नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मुस्कू न्यूज़ में। दोस्तों, UPsssc से एक बहुत अच्छी खुशखबरी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं और इस परिणाम को लेकर बहुत ही बड़ी खबर आ चुकी है और जो भी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं एकदम ऑफिशियल है और बिल्कुल 100% सत्य है और upsssc से 100% जानकारी मिलने के बाद ही ये खबर आपको दी जा रही है। ठीक है दोस्तों, और किस भर्ती के छात्रों का इंतजार समाप्त हो चुका है और इस भर्ती के छात्रों की हो गई बल्ले बल्ले। ठीक है दोस्तों, तो भैया सीधा मुद्दे पे आता हूं, आपका समय ना वेस्ट करते हुए। देखिए, एक परिणाम है भैया, परिणाम है जूनियर असिस्टेंट 2016 फाइनल रिजल्ट। पहली जो जानकारी है ना, पहली खबर है इस भर्ती के परिणाम को लेकर। देखिए, जूनियर असिस्टेंट 2016 फाइनल रिजल्ट को लेकर बहुत ही बड़ी खबर आ चुकी है और इस भर्ती के छात्रों का इतना लंबा इंतजार अब बिल्कुल समाप्त हो रहा है। जी हां दोस्तों, आपको बताना चाहता हूं, जेए 2016 फाइनल रिजल्ट 8 फरवरी से पहले पहले जारी होगा। जो जानकारी है 100% सत्य है और आपको आने वाले 3-4 दिनों के अंदर पता लग जाएगा मेरी जानकारी सच है या झूठ है। परिणाम को लेकर जितनी भी जानकारियां आपको मैंने आज तक दी हैं वो 99% सही साबित हुई हैं। 1% तो भाई upsssc आयोग है, कुछ भी कर सकता है, आप जानते हैं। बाकी जेए 2016 वाले छात्र बिल्कुल तैयार रहें, 8 फरवरी से पहले पहले आपका परिणाम हर हालत में जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, अब देखिए, इसका परिणाम 8 फरवरी से पहले पहले जारी होने की वजह एक और बताई है आयोग ने। ठीक है, upsssc कर्मचारी ने साफ साफ बोला है कि हम इसका परिणाम 8 से पहले जारी कर रहे हैं और उसका सबसे बड़ा जो फायदा होगा ना, वो होगा जूनियर असिस्टेंट 2019 वाले छात्रों का। ठीक है, अब इस भर्ती के छात्रों को फायदा क्या मिलेगा? देखिए, दोनों ही भर्ती हैं कनिष्ठ सहायक की। अब जिन छात्रों का सिलेक्शन जेए 2016 में हो जाएगा तो उनमें से छात्र जेए 2019 का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराएंगे, जिससे सबसे बड़ा फायदा जेए 2019 के छात्रों को होगा। और देखिए, एक बात मैं आपको बता दूं, जितने भी छात्र जेए 2016 के हैं, जिन छात्रों का इस भर्ती में अगर सिलेक्शन हो जाए तो उनसे मैं भी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि वो जेए 2019 के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए ना जाएं। देखिए, जॉब तो बिल्कुल एक ही है, ग्रेड पे सेम है, सेम जॉब है, तो फिर उन्नीस वाले जेए भर्ती में डीवी कराने का कोई औचित्य नहीं बनता। तो उन सभी छात्रों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं जिनका जेए 2016 में सिलेक्शन हो जाए वो जेए 2019 का डीवी के लिए ना जाएं, जिससे अधिक से अधिक छात्रों को जेए 2019 में नौकरी मिल सके। ठीक है, और आप ये बात जानते हैं जेए 2019 का जो आपका डीवी का शेड्यूल है वो 8 फरवरी से शुरू हो रहा है और कम से कम 30 अप्रैल तक, ठीक है, लगभग पौने दो महीने तक ये डीवी चलेगा। ठीक है दोस्तों, तो भैया एक बहुत अच्छी न्यूज़ आपको दे रहा हूं मैं, और यूपी ट्रिपल एस सी ने ये बहुत अच्छा कदम उठाया है कि जेए 2019 के डीवी से पहले ही जेए 2016 का अंतिम परिणाम यूपी ट्रिपल एस सी जारी कर रहा है, जिससे अधिक से अधिक छात्रों को जेए 2019 में नौकरी मिल सके। ठीक है दोस्तों, तो भैया जेए 2016 वाले छात्र बिल्कुल तैयार रहें, आपका इंतजार बिल्कुल समाप्ति की तरफ है। आने वाले तीन या चार दिनों के अंदर आपका अंतिम परिणाम जारी कर दिया जाएगा, सौ परसेंट कंफर्म है। और आपका पाँच छः साल का इंतजार बिल्कुल अब चार पाँच दिन में समाप्त होने वाला है। ठीक है, आप ये मानकर चलिए आज हो गया बुधवार, तो बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, इन तीन दिनों में आपका परिणाम जारी होने के पूरे पूरे चांस हैं। और मैं कहता हूं कि आपका परिणाम हर हालत में इन तीन दिनों में जारी कर दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये खबर है यूपी ट्रिपल एस सी से परिणाम को लेकर। और किसी भर्ती के संबंध में या परिणाम के संबंध में कोई भी जानकारी मुझे मिलती है तो आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।